Good morning dear student, हम लोग हिंदी व्राकरन का आज लेसन 4 पढ़ेंगे जिसका नाम है संग्या संग्या का मतलब होता है नाम, संग्या का मतलब क्या होता है नाम आप देख नाम मैं कुछ यहां पे कुछ नाम बोल रहे हूँ दश्रत के पूत्र राम अयोध्या के राजा थे यानि दश्रत के जो पूत्र है वो अयोध्या के राम जो थे वो अयोध्या के राजा थे तो मैं एक और वाक्य बोलती हूँ कि बचपन में मुझे इमली की खटास और आम की मिठास दोनों भाती थी इसमें जो दश्रत है और जो राम है ये व्यक्तियों के तथा आयोधिया एक स्थान का नाम है ये तो दौनों किसके नाम है दश्रत और राम यानि ये तो किसी व्यक्ति का नाम है और आयोधिया जो है वो एक स्थान का नाम है इसमें वच्पन यानि वच्पन वताया है और आम की मिठास दोनों बहुत पसंद थी, तो बचपन में तो बचपनी कवस्था को बता रहा है, और खटास और मिठास, ये दोनों क्या हैं? उसकी गुण मत्ता बता रहे हैं, यानि गुण बता रहे हैं, है न? और एक और सेंटेंस में बोल के दिखाती हूँ आपको जैसे चिडियाघर में कभूतर, बंदर, सेर, भालो और बिल्लिया भी थी, यानि एक जू में तो सारे अनिमल्स होता हैं, तो आप जब सेंटेंस देखेंगे, तो इसमें चिडियाघर तो एक जू जो होते हैं, इस्थान का नाम हो गया, कभूतर एक पक्षी का नाम हो गया, बंदर, सेर, भालो और बिल्लियाँ, पसुगे नाम के लिए हैं, तो इस प्रकार ये सर। किसके नाम हैं ये व्यक्ति गत नाम हैं, जीव दिखेंगे संग्या के पद हैं, सबसे पहले हम संग्या की सबसे पहले हम संग्या की definition जानते हैं संग्या की अगर मैं बोल हुए बर आप इसको डेफिनिशन देंगे to किसी व्यक्ति वस्तु इस्थान आदी के नाम को हम क्या कहते हैं संग्या कहते हैं या तो आप इसकी definition ऐसे भी बोल सकते हैं किसी व्यक्ति वस्तो इस्थान आदी के नाव तथा उसके स्वभाव गुंड दसात और अवस्था को हम संग्या कहते हैं ठीक है तो सबसे पहले आपने क्या जाना संग्या के बारे में जाना तो संग्या यानि नावन जो संग्या है वो पाच प्रकार की होती है लेकिन आपके बुक में सिर्फ तीनी प्रकार के बारे में डिसकस किया गया है सबसे पहले व्यक्ति वाचक संग्या यानि प्रॉपर नावन जाती वाचक संग्या यानि common noun भाव वाचक संग्या यानि abstract noun के बारे में discuss किया गया है चलिए सबसे पहले हम व्यक्ति वाचक संग्या के बारे में जानते हैं ठीक है? तो व्यक्ति वाचक जो संग्या है उनके बारे में अगर मैं बोलूं तो आप इसको ऐसे बोल सकते हैं जिस जिन संग्या सब्दों में किसी विसेश इस्थान या विसेश व्यक्ति अत्वर या फिर विसेश वस्तू का बोध हो उसे हम व्यक्ति वाचक संग्या कहते हैं या तो आप अपने विसेश के अकॉर्डिंग बोल सकते हैं कि वे संग्या सब्दों जो किसी विसेश यानि पर्टिकुलर किसी व्यक्ति के या इस्थान या वस्तू के नाम को बताएं वे हमारे व्यक्ति वाचक संग्या होते हैं जैसे हरी, स्याम, मोहन, सीता, साबितरी, गंगा, यमुना, कावेरी, हिमाले ठीक है ये सब क्या हैं ये सब आदीज के एक्जाम्पल्स हैं ये बिल्कुल पर्टिकुलर है ठीक है ये बिल्कुल निश्चित नाम है जैसे मैं व्यक्तियों के नाम बोल दू तो राधार, जुन, सीता है ये सब नाम होगे मैं किसी स्थान का नाम बोलू तो जैसे आपने लिख्था है मेरठ, पटना, हरिद्वार, पूने ये सब क्या है ये सब स्थान के नाम है वस्तू के नाम क्या हो गए वस्तू के नाम हो आगे देखते हैं, आगे अब हम common noun के बारे में यानि जाती वाचक संग्या के बारे में पढ़ेंगे, जाती वाचक संग्या क्या है कि जिन संग्या सब्दों से उसकी संपूर्ण जाती का बोध हो यानि ऐसे संग्या सब्द जिससे उसकी पूरी जाती का बोध हो उसे उन्हे लड़की यानि जो गर्ल्स है वो पूरी प्रजाती लड़कियों के पूरी जाती को बता दिये हैं तो इसमें जो होता है यह पूरी गुरुप को बताते हैं किसी पूरी पूरी जाती को डिफाइंड करते हैं ठीक है आगे है भाव वाचक संग्या यानि आपश्रेक नम जिन संग्या सब्दों के सब्दों से प्रधार्तों का गोंड दसा वस्था धर्मादी का बोध हो उसे हम भाव वाचक संग्या कहते हैं ठीक है अगर आप देखेंगे तो जैसे सुसंत्रता, बुढ़ापा, ठीक है, अच्छाई, बुराई, मिठास, लड़कपन ठीक है, यह सब क्या है, यह सब भाव वाचक संग्या के कुछ examples है अब व्यक्ति वाचक और जाति वाचक संग्या में अंतर जानते हैं तो सबसे पहले व्यक्ति वाचक और जाति वाचक संग्या में जब आप अंतर देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि जो व्यक्ति वाचक संग्या जो है, वै जाती, व्यक्ति पया इस्थान आदी किसी विसेश नाम का बोध होता है व्यक्ति वाचक संग्या के उधारण से स्पष्ट होता है किन्तु जाती वाचक जो है वो पूरी जाती का बोध करवाता है जैसे नादी, नदी, परवत, इस्थान कहेंगे तो यह सब क्या है यह सब जाती वाचक संग्या कहलाएंगे अगर हम बोलें कि English grammar, sorry English background में जो अंग्रेजी का जो grammar होता है उसमें जो हम समुदाय वाचक जो हम पढ़ते हैं जसके समुदाय वाचक जिसको हम collective noun और द्रव्य वाचक यानि material noun जो हम पढ़ते हैं तो यह सब क्या है यह इसके अंदर आ जाते हैं यह दोनों भी जाती वाचक स मनुष्य जाती हो गया भाव क्या हो गया मनुष्यता नारी नारित्व पसू पसूता तो यह सब क्या है यह सब इसके कुछ examples हैं तो आपने पढ़ा कि सबसे पहले संग्या क्या है तो संग्या के वारे में आपने पढ़ा कि किसी वस्तु व्यक्ति इस्थान आधी के नाम का बूत कराने वाले सब्द संग्या कहलाते हैं यहां बोल देंगे नाउनिजा नेमिंग बॉर्ड किसी व्यक्ति वस्तो इस्थान आधी के नाम को संग्या कहते हैं संग्या के हमने तीन रूप पड़े व्यक्ति वाचक संग्या जाती वाचक संग्या और भाव वाचक संगया, उसके बाद हमने व्यक्ति वाचक संगया और जाती वाचक संगया में अंतर जाना, ठीक है, तो इसके बाद हम लोग जो जाती वाचक संगया भाव वाचक संगया से में कैसे बनती है, ये देखा, फिर जो सर्वनाम होते हैं, जैसे पराया, अपना, ह निजता हो गया विशेशन पदों को भाव आचक संग्या में बदलना बताया है कि हारा यानि हरियाली या हरापन बोल सकते हैं सफेद का सफेदी हो गया है ना और मैं आपको बताऊं विशेशन वर्ड जैसे मैं बोलू खटा खटा का खटास निपून निपूनता सबल सबलता सफल सफलता दुरवल दुरवलता मधूर मधूरता है ना उचित औचित है ना तो यह सब क्या है यह सब विशेशन सबते जिनको हमने भावेवाचक बनाया अब किर्या सब्द को उपद को बनाने के कुछ एग्जामपल्स देखते हैं जैसे खेलना खेल लिखना लिखाई थामना थकान थकना थकान है ना सौरी कामना कमाई लेना देना लेन देन चड़ना चड़ाई हसना हसी उड़ना उड़ान थकना थकावट या बोल सकते हैं थकान ठीक है पढ़ना पढ़ाई तो यह सब क्या है यह सब किर्या सब थे जिनको हमने भावाचक में बदला उसके यह exercise मैं आपको PDF के माध्यम से दूंगी ठीक है तो यह हम करेंगे अपने अगले वीडियो में ठीक है यह हम अगले वीडियो में करेंगे और कोई डाउट हो तो आप लोग हो सकते हैं यह चाप्टर आज खताम हो गया धन्यवाद